नमस्कार मेरे साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने favourite YouTube platform Shiv education news. भाई जो आपकी न्यू रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है, न्यू ऑफलाइन भर्ती निकल कर आ रही है, direct recruitment for group C defence civilian post in headquarter south western command Jaipur के अंदर ये वैकेंसी निकल कर आ रही है। एड्रेस मैं आपको बता देता हूँ, यह आपका जो वैकेंसी निकल कर आ रही है वो निकाल कर आ रही है कमांडेड ऑफिसर 24 ग्रेनेडियर विशाल विशा, विशाल नगर जयपुर के अंदर ये वैकेंसी निकल कर आ रही है। पूरी डिटेल से बात करेंगे, कब से इसके फॉर्म स्टार्ट है, कितनी कितनी वैकेंसी है, पूरी डिटेल में बात करेंगे, कब से इसके फॉर्म स्टार्ट है, किस प्रकार आपको बढ़ना है, तो वो आपको इस video के अंदर बताएंगे, आपको पूरी डिटेल में बता रहा हूँ। तो चलिए ऑफिशियली ये आपको पीडीएफ मैं टेलीग्राम के अंदर भी डाल दूंगा। उससे पहले जो बच्चा इस video पहली बार आ रहा है, video को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आप सभी को पता है कि आपका भाई ऑफलाइन भर्तियों की जानकारी सबसे सटीक, ऑफलाइन भर्तियों का एडमिट कार्ड हो या आपका वैकेंसी हो, सबसे फास्ट अपडेट और सबसे सटीक जानकारी प्रोवाइड कराता रहता है। तो चलिए बात करते हैं इसके फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे वो मैं आपको बता दूं। इसके अंदर साफ साफ लिखा है फॉर्म आपका जो 28 दिन चलेगा, इसके अंदर ये साफ साफ लिखा हुआ है। और अब आपके जो पब्लिश यानी कि एडवर्टाइजमेंट एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर के दिन, यानी कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर के अंदर जिस दिन ये एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा उसके 28 दिन तक इसकी जो लास्ट डेट रहेगी। और जो अगला न्यूज़पेपर आने वाला है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर यानी रोजगार समाचार, उसके अंदर ये आपको नोटिस है वो देखने को मिल जाएगा। तब से इसके फॉर्म स्टार्ट रहेंगे और मात्र 28 दिन इसके फॉर्म लगेंगे। किस प्रकार आपको भरना है वो भी मैं आपको video प्रोवाइड करा दूंगा, तो आपका आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए। कौन कौन सी ट्रेड के अंदर वैकेंसी आई है, ये ग्रेनेडियर ग्राउंड तो भाई अभी आप जानते होंगे, क्योंकि जिस बच्चे ने अभी मिलिट्री हॉस्पिटल जयपुर की एग्ज़ाम दी होगी तो उसे पता ही होगा कि ग्रेनेडियर ग्राउंड कैसा होता है और कहाँ पर इसकी कहाँ पर है और ये किस प्रकार की नौकरी है। तो भाई ये इंडियन आर्मी की नौकरी है, परमानेंट नौकरी है भाई, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की वैकेंसी आई है, जो टोटल पाँच वैकेंसी इसके अंदर आई है। कुक की आपकी मात्र एक वैकेंसी आई है, जनरल के अंदर आई है। एमटीएस हेड मैसेंजर की एक वैकेंसी आई है, एमटीएस मैसेंजर की आपकी पांच वैकेंसी आई है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी। एमटीएस सफाई वाला की एक वैकेंसी, एमटीएस चौकीदार की दो वैकेंसी, एमटीएस वाशरमैन की एक वैकेंसी, एमटी ड्राफ्ट की आपकी एक वैकेंसी और एमटी गार्डनर की आपकी दो वैकेंसी। टोटल इस, इसके अंदर भाई 21 वैकेंसियों की ये 21 वैकेंसी पर ये रिक्वायरमेंट आया है, ये आप देख सकते हो। एज रिलेशन इसके अंदर छूट दी गई है, वो आप देख सकते हो। पर भाई इसके लिए भाई ये भी है कि ये इसमें ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, क्योंकि भाई इसके अंदर पूरा डिटेल में दिया हुआ है। मैं आपको दिखा दूं सिलेबस क्या क्या आएगा इसके अंदर। ये, ये यही जो ऑफलाइन भर्तियों के अंदर आता है सेम ही आपका जो इसके अंदर टेंथ व ट्वेल्थ बेस पर ये पेपर आएगा, जिसके अंदर आपके जीके, रीजनिंग, मैथ, ठीक है, जीके, रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश ये कंपलसरी कर देंगे। और जो बच्चा शॉर्ट लिस्ट हो जाएगा मेरिट के में उसका स्किल टेस्ट कराया जाएगा। ये आप इसके अंदर लिखा हुआ है भाई, ठीक है। इसके अंदर एक बात ये भी लिखा है हुआ है कि आपको दो से पाँच दिन ठहरना पड़ सकता है, इसलिए कैंडिडेट अपना जो सम आवास है या सामान है या आप जो अपनी सुविधा अनुसार सभी आपका पैसे वगैरह लेकर आए हैं, दो से पाँच दिन वहाँ पर आपको रुकना पड़ सकता है, ठीक है। इसमें आपको ये ये भी है भाई, दो साल के लिए परमानेंट नहीं करेंगे, दो साल आपको ऐसे ही रखेंगे कॉन्टैक्ट पर, बस जैसे ही आप इसके अंदर दो साल को आपका काम देखा जाएगा, अगर आप बढ़िया है तभी परमानेंट किया जाएगा, पर शुरू के दो साल आप परमानेंट नहीं रहोगे, ये इसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है भाई नोटिस के अंदर भाई। और भी जो डिटेल है वो मैं आपको बता देता हूँ। और इसके इसके ये भी है कि आपके जो इसके अंदर कुछ भी आपका जो हो तो वो आप इसके अंदर जयपुर के अंदर ही आप इसके अंदर जो जांच वगैरह या आपको जो सिलेक्शन प्रोसेस पर अगर सवाल है तो यहाँ पर आप कोई पूछताछ नहीं कर कर सकते, जिसमें आप ग्रेनेडियर के साइन हो गए उसके बाद में भाई कुछ कुछ नहीं होगा। इसलिए भाई ध्यान से ये नोटिफिकेशन पढ़ ले, इसमें पूरी डिटेल दी गई है। फिर आप बोलोगे कि सर आपने नहीं बताया। इसके अंदर भाई ये परमानेंट नौकरी नहीं है, जैसे आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको दो साल के लिए ऐसे कॉन्टेक्ट पर रखा जाएगा, जैसे उसके दो साल बाद में आपके काम को देखा जाएगा। अगर काम आप बहुत ही बढ़िया करते हो, आपका जो अनुशासन अच्छा रहता है, उसके बाद में ही आपको परमानेंट किया जाएगा। जैसे ही इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे आपको वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाएगा किस प्रकार
आपको बढ़ना है। इसलिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लें। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।